इस एडिटोरियल में हम बात करने वाले हैं कोरोना वायरस की वैक्सीन के संबंध में कि कोरोना वायरस की वैक्सीन यदि भारत को उपलब्ध होती है तो उसके लिए ज़रूरी है कि भारत कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत बनाए। इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब हुआ आधारभूत ढांचा। कुल मिला के ये जो वैक्सीन है इसको स्टोर करने के लिए आपको कम टेम्परेचर की ज़रूरत पड़ती है, तो वो सिस्टम भारत को जो है डेवलप करना चाहिए, cold chain infrastructure. Dose of optimism, dose का मतलब हुआ मात्रा, ऑप्टिमिज्म का मतलब हुआ आशावाद कि ठीक है कोरोना वायरस की वैक्सीन जो है निर्मित हो रही है, धीरे धीरे इस पर काम चल रहा है ना, कि भाई आप जो है आशावाद के साथ इस ओर देख सकते हो। इंडिया मस्ट इम्प्रूव, भारत को जरूर इम्प्रूव करना चाहिए। किस चीज़ को? इट्स कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर, कि ये जो आप कह सकते हो कि ये जो वैक्सीन होती है या फिर जो हमारी औषधि होती है, इनको स्टोर जो है आप कह सकते हो कि भाई जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे इनको स्टोर करना पड़ता है, तो उस सिस्टम को भारत को मजबूत बनाना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीन को स्टोर किया जा सके। टू अवेल, अवेल का मतलब होता है अपने आप को लाभ उपलब्ध कराना, ताकि भा-, भारत जो है स्वयं फायदा उठा सके। किस चीज़ का? बेनिफिट्स ऑफ न्यू वैक्सीन, नई कोरोना वायरस की वैक्सीन का फ़ायदा उठाने के लिए भारत को ज़रूरी है कि भारत अपने कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करे। आगे देखते हैं। Multinational drug company Pfizer has announced promising results, कि भाई एक बहुराष्ट्रीय कंपनी है जिसका नाम है फाइजर, इसने घोषणा की है। किस चीज़ की घोषणा की है? कि भाई इसने ऐसे नतीजों की घोषणा की है प्रॉमिसिंग, जो कि भरोसा देने वाले हैं, है ना, कुछ ऐसे नतीजों की घोषणा की है जो कि भरोसा देने वाले हैं। From its ongoing phase three, ongoing का मतलब है जो कि जारी है, phase three trial of a potential COVID nineteen vaccine, potential का मतलब है संभावित, कि भाई कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन के बारे में जिस पर कि काम जारी है, है ना, इसका परीक्षण चल रहा है। देखो कोई भी वैक्सीन जब आती है ना मार्केट में तो उसके कई परीक्षण किए जाते हैं, phase one, phase two, phase three. Trial का मतलब है परीक्षण, तो इसके दो परीक्षण हो चुके हैं और फेज़ थ्री पे काम चल रहा है। और ये जो वैक्सीन है इसके बारे में काफ़ी संभावनाएं नज़र आई हैं कि भाई ये जो वैक्सीन है यह कारगर साबित हो सकती है कोरोना वायरस के ट्रीटमेंट में। हाउएवर, हालांकि these early results, हालांकि ये जो अर्ली रिजल्ट्स हमें प्राप्त हुए फाइजर कंपनी के द्वारा, ये जो आप कह सकते हो कि corona vaccine, corona virus vaccine को लेकर जो काम किए जा रहे हैं, इसके जो प्रारंभिक नतीजे हमें प्राप्त हुए हैं of the vaccine candidate, candidate का मतलब होता है सूटेबल, है ना, बिल्कुल अप्रोप्रिएट। वैक्सीन कैंडिडेट का मतलब है एक अप्रोप्रिएट वैक्सीन। बीइंग, बीइंग का मतलब है होना, तो इस वैक्सीन के बारे में ऐसा कहा जा रहा है, इस वैक्सीन को ऐसा होना माना जा रहा है नाइन्टी परसेंट प्रोटेक्टिव, कि भाई ये जो है आपको, आप कह सकते हो कि कोरोना वायरस से नब्बे प्रतिशत तक आपको ये सुरक्षा दे सकती है। ये जो वैक्सीन है नाइन्टी प्रतिशत तक आपकी रक्षा कर सकती है कोरोना वायरस से, ऐसा कहा जा रहा है। In the trials volunteers, trial का मतलब है परीक्षण, वॉलंटियर का मतलब है कि भाई जिन लोगों के ऊपर, वॉलंटियर का मतलब होता है स्वयंसेवी, यानी कि जिन ऐसे लोग जिन्होंने इस वैक्सीन के लिए जो है अपने आप को उपलब्ध कराया, इस वैक्सीन का प्रयोग किया जा सके, है ना, उसके लिए जो वॉलंटियर्स आगे आए थे ना, तो उस वॉलंटियर उसमें पूरे सर्वे में पाया गया कि हाँ ये वैक्सीन जो है 90% प्रोटेक्टिव है। नियरली लगभग 40,000 आर एनरोल्ड, कि भाई इस वैक्सीन के परीक्षण के लिए जो वॉलंटियर्स आगे आए हैं, जो स्वयंसेवी आगे आए हैं, वो कितने, लगभग 40,000 लोगों ने अपना इसमें लिए नामांकन कराया है। तो is the only important detail that is public. अब ये इस किसके लिए आया? ये इज इस तथ्य के लिए आया, इस फैक्ट के लिए कि ये वैक्सीन जो है 90% प्रोटेक्टिव है। Is the only important detail, यह एकमात्र महत्वपूर्ण जानकारी है दैट इज पब्लिक, जो कि सार्वजनिक की गई है इस वैक्सीन के संबंध में, जिसे कि फाइजर कंपनी के द्वारा डेवलप किया जा रहा है। इस वैक्सीन के संबंध में ये बताया जा रहा है कि ये वैक्सीन जो है 90% प्रोटेक्टिव है। ये एकमात्र जानकारी है जो कि सार्वजनिक रूप से इस वैक्सीन के बारे में उपलब्ध है, है ना, is an important detail. Pfizer, अब देखो फाइजर के बारे में जानकारी दी जा रही है कॉमा लगा के, which is using a vaccine candidate by German firm BioNTech. देखो एक जर्मन कंपनी है, फर्म का मतलब हो गया कंपनी, बायोएनटेक है ना, उसके द्वारा जो वैक्सीन डेवलप की गई, उसके द्वारा जो सूटेबल वैक्सीन डेवलप की गई है उसका प्रयोग कर रही है फाइजर कंपनी। हेड डिस्क्लोज, और फाइजर कंपनी ने इस बात का खुलासा किया था कब, सितंबर में। किस बात का खुलासा किया था फाइजर कंपनी ने सितंबर में, वो देख लेते हैं हम। That for a vaccine to be judged 60% effective, कि किसी वैक्सीन को आप जो है 60% तक प्रभावी मानो उसके लिए जरूरी है ना। किसी को जज करने का मतलब होता है किसी के बारे में निर्णय लेना कि किसी, तो ये जो फाइजर कंपनी है इसने सितंबर में जो है इस बात का खुलासा किया था कि किसी वैक्सीन को 60% तक प्रभावी माना जाए उसके लिए ये निर्णय होना जरूरी है। क्या निर्णय होना जरूरी है? 164 volunteers would have to contract COVID-19, कि भाई उसके लिए 164 के लगभग आपके पास स्वयंसेवी होना चाहिए। वुड हैव टू, देखो ये हैव टू आया है ना, ये हैव टू आता है किसी भी चीज़ की बाध्यता को दिखाने के लिए, ऑब्लिगेशन को दिखाने के लिए। और ये ये वुड, वुड, वुड क्या दिखा रहा है? वुड दिखा रहा है फ्यूचर टेंस, ये पास्ट टाइम में बात हो रही है फ्यूचर की। तो देखो उस कंपनी ने ऐसा कहा था कि कॉन्ट्रैक्ट का मतलब है बीमारी से संक्रमित होना, कि भाई कोविड नाइन्टीन बीमारी से संक्रमित होना होगा कितने लोगों को, 164 लोगों को, और फिर इनके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया जाएगा, तब जाके पता लगेगा कि भाई ये वैक्सीन कितनी कारगर है। This includes both the vaccine and placebo groups. देखो किसी भी वैक्सीन का जब क्या किया जाता है, प्रयोग किया जाता है ना, तो कुछ लोग लिए जाते हैं। जैसे कि मानो आपने 100 लोग चु-, चुने, अब इन 100 लोगों में से फॉर उदाहरण के तौर पे आपने क्या किया, 60% लोगों को आपने वैक्सीन लगाई और 40% लोगों को आप, आपने क्या किया, झूठी वैक्सीन लगाई। तभी तो पता चलेगा कि भाई वैक्सीन कारगर साबित हो रही है या नहीं हो रही। झूठी वैक्सीन का मतलब हो रहा है जैसे कि 60% लोगों को वैक्सीन के रूप में इंजेक्शन लगाए गए तो उनमें वास्तविक दवा डाली गई है ना, और इन 40% लोगों को वैक्सीन के रूप में जो इंजेक्शन लगाए गए उनमें सिर्फ पानी डाल दिया गया या फिर कुछ भी नहीं डाला गया है ना, इस तरह के कोई मतलब बिल्कुल एक तरीके का लोगों से कहा गया कि भाई आपको वैक्सीन दे रहे हैं, लेकिन वैक्सीन दी नहीं गई उन्हें, उन्हें वैक्सीन के नाम पे झूठी दवा दी गई। तो उस झूठी दवा को हम बोलते हैं प्लेसेबो। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है ना, बिल्कुल अच्छी तरह से ध्यान रखना इसे। तो ये जो एक्सपेरिमेंट किया गया है ना, this includes both the vaccine and placebo groups. तो इस फाइजर कंपनी ने बताया था कि भाई 164 कम से कम वॉलंटियर होने चाहिए जो कि मतलब अपने आप को आगे आए और ताकि हम जो है इनके ऊपर एक्सपेरिमेंट कर सकें। अब ये जो वॉलंटियर्स हैं ना, इनमें दोनों शामिल हैं, जिनको वैक्सीन भी दी जाएगी और जिनको प्लेसेबो भी दिया जाएगा। द क्लेम ऑफ 90%, अब ये जो 90% का दावा किया है कि भाई फाइजर कंपनी ने जो वैक्सीन बनाई है और उस वैक्सीन के संबंध में दावा किया है कि 90% प्रोटेक्टिव है, इज बेस्ड, ये दावा आधारित है किस चीज़ पर, based on a, based on a sample of 94 volunteers. अब देखो फाइजर कंपनी ने क्या कहा था कि किसी भी कंपनी के साथ, किसी भी फाइजर कंपनी ने कहा था कि किसी भी वैक्सीन को 60% तक प्रभावी माना जाए उसके लिए ज़रूरी है कम से कम 164 वॉलंटियर होने चाहिए। जबकि फाइजर कंपनी ने ये जो 90% तक सुरक्षित होने का दावा किया है ना कोरोना वायरस वैक्सीन के संबंध में, ये दावा किया गया है सिर्फ 94 वॉलंटियर्स के आधार पे। अब ये जो 94 वॉलंटियर्स है ना, इनमें भी ये पता नहीं है हमें, but it is not known, यह मालूम नहीं है how many belonged to either group, कि भाई 94 लोगों में से कितने लोगों को वैक्सीन दी गई और कितने लोगों को प्लेसेबो दिया गया है ना, on a sample of 94, but it is not known how many belong to, belong to का मतलब है कि इस अंतर्गत आते हैं टू आइदर ग्रुप, कि इनमें से कितने लोगों को वैक्सीन दी गई और कितने लोगों को प्लेसेबो दिया गया। तो कुल मिला के ये जो वैक्सीन है इसके बारे में अभी आप जो है पूरी तरीके से सर्टेन होके कुछ भी नहीं कह सकते हैं ना, क्योंकि इसका जो अभी चरण चल रहा है ना वो भी एक मतलब इसके ऊपर जो एक्सपेरिमेंट अब तक किए गए हैं वो भी पूरी तरीके से सक्सेसफुल नहीं रहे हैं ना, कि जो कंडीशन आपको पूरी करनी चाहिए थी वे सारी कंडीशंस पूरी नहीं की गई हैं। इट इज़ ऑल्सो अनक्लियर, यह बात भी क्लियर नहीं है, इफ दोज, कि वे व्यक्ति हु वर इवेंचुअली इन्फेक्टेड, जो कि finally who were eventually infected, कि भाई जो एक तरीके से कोरोना वायरस से प्रभावित हुए थे, यानी कि जिनका एक्सपेरिमेंट किया गया था, है ना, जो वायरस से प्रभावित हुए थे, मैनिफेस्टेड, मैनिफेस्ट का मतलब होता है फैलाना, माइल्ड का मतलब है हल्के, जैसे बोलते हैं ना कि भाई इसको फीवर के माइल्ड लक्षण है, यानी कि इसे हल्का फीवर है। और मॉडरेट, मॉडरेट का मतलब यही होता है कोई चीज़ कंट्रोल्ड कंडीशन में होती है ना थोड़ी सी, उसको बोला जाता है मॉडरेट हालत में होना। सीवियरिटी का मतलब है गंभीरता ऑफ डिसीज। तो यानी कि जिन लोगों पे ये एक्सपेरिमेंट किया गया था, जो, जो लोग कोरोना वायरस से संक्रमित थे, तो उन लोगों ने इस वायरस को और ज़्यादा फैलाया है ना, थोड़ा कम फैलाया या एक कंट्रोल्ड अमाउंट में फैलाया, मतलब कितनी गंभीरता के साथ इस बीमारी को फिर उन लोगों ने फैलाया उस बीमारी को, है ना। दो, यद्यपि द रिजल्ट्स कि भाई जो नतीजे according to Pfizer, Pfizer company की अगर हम माने तो उसके अनुसार जो नतीजे हैं were announced by an expert independent committee, कि भाई फाइजर कंपनी का कहना है कि ये जो नतीजे दिए गए हैं ये हमने नहीं दिए, इन नतीजों की घोषणा की गई है by an expert independent committee. Independent का मतलब एक स्वतंत्र, कि भाई फाइजर कंपनी का कहना है कि ये जो हमने वैक्सीन बनाई है इस वैक्सीन के जो नतीजे हैं उनकी घोषणा एक इंडिपेंडेंट, एक स्वतंत्र कमेटी के द्वारा की गई है। They have not yet been announced by the standard procedure of a peer reviewed journal. हालांकि ये जो नतीजे हैं they have not yet been announced, अभी तक इन नतीजों को घोषित नहीं किया गया है। Standard procedure of a peer, देखो पीयर का मतलब होता है देखना, रिव्यूड का मतलब होता है अवलोकन करना। देखो क्या है कि ये जो एक तरीके से आप कह सकते हो कि जो मेडिकल जर्नल होते हैं ना, यानी कि बड़ी-बड़ी एक तरीके की मैगजीन होती है बड़ी, उनमें से देखो कोई भी दवा जब बनती है तो उसका क्या है एक प्रॉपर प्रोसीजर होता है, एक पूरी प्रक्रिया होती है, उसको फॉलो किया जाता है, उसके पूरे चरण होते हैं, चरण वन, चरण दो, चरण तीन, इसके बाद में विशेषज्ञों की कमेटी होती है, इसके बाद में वो जो वैक्सीन नई निर्मित होती है उसे किसी जाने माने जर्नल में प्रकाशित किया जाता है। तो ठीक है, एक एक्सपर्ट कमेटी ने इस वैक्सीन के नतीजों के बारे में घोषणा की है, लेकिन अभी तक एक इनका मतलब एक किसी जर्नल के द्वारा, कोई जो भी कोई भी मेडिकल जर्नल है उसके द्वारा ठीक तरह से अवलोकन करके जो है इसके बारे में सर्टिफिकेट नहीं दिया गया है ना। इसको जो है एक तरीके से आप कह सकते हो कि ये जो पीयर रिव्यूड जर्नल होता है ना, उसने इसे अपनी सहमति अभी तक नहीं दी है। इन शॉर्ट, संक्षेप में आप ये कह सकते हो कुल मिला के, हाँ ये समझ लो पूरा सार इसका कि there is still time to be reliably sure, कि अभी हम इस वैक्सीन पे पूरी तरीके से श्योर नहीं हो सकते। रिलायबली यानी विश्वसनीय रूप से, देयर इज स्टिल टाइम कि भाई अभी भी वक्त है, टू बी का मतलब है होना, reliably sure that the results actually hold up in a wider population, that the results कि भाई इस वैक्सीन के जो परिणाम है, होल्ड अप, होल्ड अप का मतलब होता है एक तरीके से पकड़, पकड़ कायम करना in a wider population. Wider population का मतलब है आपकी जो व्यापक जनसंख्या है उस व्यापक जनसंख्या पे आप इस वैक्सीन के नतीजों को लागू कर सको, उसके लिए अभी आपको थोड़ा सा श्योर होना होगा, अभी आपको और ज़्यादा विश्वास करने की ज़रूरत है इस वैक्सीन पे ना, अभी आप पूरी तरीके से इस वैक्सीन को विश्वसनीय नहीं कह सकते।
Pfizer's announcement may not have an immediate impact for India, कि भाई फाइजर ने जो भी घोषणा की है इस वैक्सीन के संबंध में, हो सकता है मे, शायद हो सकता है may not have an immediate impact for India. Impact का मतलब है प्रभाव, कि फाइजर के द्वारा जो घोषणा की गई है हो सकता है उन घोषणाओं का कोई तत्काल प्रभाव भारत पे न पड़े। Unlike Covishield by the Serum Institute, कि भाई ये कोविशील्ड कोरोना वायरस की दवा है जिसका निर्माण सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा किया जा रहा है, और कोवैक्सीन, कोवैक्सीन भी एक दवा है कोरोना वायरस की जिसका निर्माण भारत बायोटेक लिमिटेड के द्वारा किया जा रहा है। तो इन दोनों के अलावा, अनलाइक का मतलब है इनके अलावा, है ना, there are no large phase three trials of vaccine in India. इनके अलावा भारत में किसी भी वैक्सीन का फेज थ्री ट्रायल नहीं चल रहा है। यानी कि ये दो दवाएँ हैं कोवैक्सीन और कोविशील्ड, इनका फेज थ्री ट्रायल चल रहा है। इनको अगर आप छोड़ दो तो इसके अलावा अन्य कोई वैक्सीन नहीं है जिसका कि फेज थ्री ट्रायल भारत में चल रहा हो। वाइल जबकि देर वर अर्ली डिस्कशंस, इस बात को लेकर चर्चा परिचर्चाएँ थी, इस बात को लेकर डिस्कशन थे विथ फाइजर, फाइजर कंपनी के साथ। There is as yet no confirmation, लेकिन अभी तक इस बात का कोई कंफर्मेशन नहीं है। कंफर्मेशन का मतलब होता है पुष्टि हो जाना किसी चीज की, है ना। On whether India can be assured of, कि क्या भारत को इस बात के प्रति आश्वस्त किया जा सकता है। Early access to even, early access का मतलब है जल्दी उपलब्ध हो जाना, है ना। एक्सेस का मतलब होता है पहुँच, कि क्या भारत को जल्दी पहुँच कि भाई जो फाइजर कंपनी जो वैक्सीन बना रही है ना, उस वह वैक्सीन भारत की पहुँच में जल्दी आ सकती है। इस बात के लिए अभी तक फाइजर कंपनी ने किसी प्रकार की कोई पुष्टि नहीं की है। टू इवन, इवन का मतलब यहाँ तक कि अ फ्रैक्शन, फ्रैक्शन का मतलब है हिस्सा, part of the vaccine output, कि भाई ये जो वैक्सीन है इसका जो उत्पादन है, वैक्सीन का जो उत्पादन किया जा रहा है, क्या उसका कुछ हिस्सा भारत को जल्दी मिल सकता है। In the event it is it is readied, कि अगर ये दवा तैयार हो जाती है, अगर ये वैक्सीन तैयार हो जाती है, तो इस इवेंट में, इस हालत में क्या भारत को इसके उत्पादन का एक छोटा हिस्सा जल्दी मिल सकता है। इस बात की पुष्टि अभी तक फाइजर कंपनी के द्वारा नहीं की गई है। आगे देखते हैं। द वैक्सीन कैंडिडेट है ना, वैक्सीन कैंडिडेट का मतलब मैंने आपको कई बार बताया, वैक्सीन कैंडिडेट का मतलब एक सूटेबल वैक्सीन है ना, एक प्रॉपर वैक्सीन, एक appropriate vaccine. The vaccine candidate is based on, तो ये जो वैक्सीन है यह आधारित है, है ना, बेस के साथ में ऑन प्रीपोजिशन, किस बात पे आधारित है, on an M R N A technology, है ना। अब ये थोड़ा साइंटिफिक होने की कोशिश कर रहा है एडिटोरियल कि भाई ये M R N A technology पे आधारित है। अब थोड़ा सा समझ लेते हैं जितना ये समझाए कि क्या कहना चाह रहा है कि ये M R N A technology में क्या होता है। विच एस्च्यूस, एस्च्यू का मतलब होता है त्याग करना, the use of an infectious particle, infectious particle का मतलब है कोई संक्रमित पार्टिकल, कि भाई इस प्रोसेस में क्या किया जाता है, ये जो वैक्सीन है M R N A technology पे आधारित है, इस टेक्नोलॉजी में क्या किया जाता है कि जो संक्रमित पार्टिकल होते हैं उनका प्रयोग नहीं किया जाता है ना।
Such as a portion of the virus, जैसे कि वायरस है, पोर्शन का मतलब क्या हो गया, हिस्सा, कि वायरस के हिस्से का प्रयोग आप इस टेक्नोलॉजी में नहीं करते, इस वैक्सीन के निर्माण में नहीं करते। एंड यूजेस, फिर हम प्रयोग किसका करते हैं इस वैक्सीन में, and uses a piece of RNA. इसमें क्या किया जाता है, आरएनए के एक टुकड़े का प्रयोग किया जाता है ना, आरएनए के एक हिस्से का, आरएनए के एक पीस का प्रयोग किया जाता है। फिर मतलब आरएनए को लिया जाता है, दैट इज देन मेड, और फिर आरएनए को बनाया जाता है, क्या, इनटू एन एंटीजन, आरएनए को एंटीजन में तब्दील किया जाता है, आरएनए के माध्यम से एंटीजन बनाया जाता है। एंटीजन क्या होता है, एंटीजन आपके शरीर में निर्मित होने वाले वे पदार्थ होते हैं जो कि एंटीबॉडी का निर्माण करते हैं, और एंटीबॉडी बाहर से आने वाले वायरस के खिलाफ आपके शरीर की रक्षा करती है, है ना। तो क्या किया जाता है इस टेक्नोलॉजी में, आप क्या करते हो, आरएनए को लेते हो और फिर उस आरएनए को क्या करते हो आप, एंटीजन, उस आरएनए के माध्यम से आप उस आरएनए को एंटीजन में कन्वर्ट करते हो by the body's own machinery, कि भाई शरीर जो है, शरीर का अपनी जो मशीनरी है ना, शरीर का जो कार्य करने का ढंग है, तो वह शरीर इस आरएनए को अपने आप एंटीजन में बदलता है, एंटीजन के माध्यम से एंटीबॉडी बनती है और एंटीबॉडी के माध्यम से फिर आपका शरीर जो है, आपका जो प्रतिरक्षा तंत्र है वो डेवलप हो जाता है वायरस के खिलाफ। This reduces the odds of untoward reaction. तो ये जो टेक्नोलॉजी है ना, इस टेक्नोलॉजी में ऑड का मतलब है विषम परिस्थितियां, है ना, अनटुवार्ड रिएक्शन का मतलब है कि भाई किसी तरह की गलत प्रतिक्रिया, यानी कि जैसे आप किसी वैक्सीन का प्रयोग करते हो, किसी टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हो, तो वह टेक्नोलॉजी या वो प्रोसेस जो है उसके कुछ गलत परिणाम भी तो हो सकते हैं ना, साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं। लेकिन इस M R N A technology में क्या है कि ये जो गलत परिणाम हो सकते हैं इनसे आप बच सकते हो, है ना, इनकी संभावनाएं कम हो जाती हैं। This reduces the odds of untoward reaction. Untoward reaction का मतलब है कुछ एक तरीके से आप कह सकते हो ना कि कुछ ऐसा ना हो जाए, मतलब जो नहीं होना चाहिए ना, उनसे आप बच सकते हो इस प्रोसेस में। It also doesn't need to be cultured in chicken eggs. It also doesn't need to be cultured in. सबसे पहले समझते हैं इस कल्चर का मतलब क्या है। देखो क्या होता है, कल्चर का मतलब होता है कि भाई जैसे कोशिका है या फिर किसी कोई बैक्टीरिया है, उसको मेंटेन करने के लिए, देखो maintain in condition suitable for growth, उसे कहा जाता है कल्चर। कल्चर का मतलब है विकसित करना, है ना, किसी पर्टिकुलर परिस्थितियों में विकसित करना। किस चीज़ को विकसित करना, किसी कोशिका को विकसित करना या फिर किसी बैक्टीरिया को विकसित करना, उसे कहा जाता है कल्चर करना। तो इस प्रोसेस में इट आल्सो डजेंट नीड, इस प्रोसेस में इस बात की भी जरूरत नहीं है कल्चर्ड इन चिकन एग। देखो क्या किया जाता है कि कई बार जब हम वैक्सीन को निर्मित करते हैं ना, तो उसके लिए क्या करते हैं हम कि वैक्सीन को निर्मित करने के लिए आपके पास जो वायरस है, है ना, उसको क्या करना पड़ता है कि जैसे आपने चिकन एग की सहायता ली है ना, कि भाई मुर्गी के अंडे की सहायता ली, और अदर मैमेलियल सेल्स या फिर किसी स्तनधारी कोशिका में आप क्या करते हो, उस किसी की, किसी स्तनधारी कोशिका में या फिर चिकन एग में क्या करते हो आप, उस बैक्टीरिया को रख देते हो ताकि वह बैक्टीरिया वहाँ जीवित रहे कुछ दिनों के लिए। भाई बैक्टीरिया को जीवित रखने के लिए आपको कहीं तो रखना पड़ेगा ना, तब आप क्या करते हो, इन परिस्थितियों का प्रयोग करते हो, जैसे किसी मैमेलियन सेल्स का प्रयोग कर लिया आपने या फिर चिकन एग्स का प्रयोग कर लिया। लेकिन इस प्रोसेस में आपको, आपको क्या है कि मैमेलियन सेल्स की या फिर चिकन एग्स की भी जरूरत नहीं है। Allowing it to be made faster, तो ये जो प्रक्रिया है ये आपको अलाउ करती है बी मेड फास्टर, कि भाई इस प्रक्रिया में क्या होता है, काम जल्दी से जल्द होता है आपका, एंड मोर इनएक्सपेंसिवली, और खर्चा भी कम होता है। इनएक्सपेंसिवली मतलब कम खर्चे के साथ। आगे देखते हैं, दो यद्यपि it is at the frontier of, though it is at the frontier, frontier का मतलब है बिल्कुल सीमा पे होना, नोवल का मतलब है नया, novel vaccine production method, though it is at the frontier of novel vaccine production method, कि भाई ये जो वैक्सीन को, वैक्सीन को निर्मित करने का जो मेथड है ये बहुत ही नया है। ये though it is at the frontier का मतलब है कि भाई ये जो वैक्सीन को निर्मित करने का मेथड है ये बहुत ही नया है, मतलब इसकी शुरुआत हुई है, बिल्कुल बाउंड्री पे है अभी हम। There are still no commercially available mRNA based vaccine. There are still, अब भी नो कमर्शियली अवेलेबल, अब भी व्यापारिक रूप से हमारे पास में उपलब्ध नहीं है एमआरएनए आधारित वैक्सीन, कि भाई ऐसी वैक्सीन अब भी हमारे पास उपलब्ध नहीं है जो कि एमआरएनए टेक्नोलॉजी के हिसाब से विकसित की गई हो। They also reportedly need to be refrigerated. अब देखो एमआरएनए टेक्नोलॉजी के माध्यम से जिन वैक्सीन्स को निर्मित किया जाता है उनके बारे में ऐसी रिपोर्ट मिली है, ऐसी जानकारी मिली है कि इन वैक्सीन को जरूरत होती है। किस बात की जरूरत होती है? They need to be refrigerated, कि उनको रेफ्रिजरेट किया जाना चाहिए। यहाँ पे रेफ्रिजरेट करने का मतलब है कम तापमान पे रखने की जरूरत पड़ती है इन वैक्सीन को। टू नियरली, लगभग कितना, नियरली मतलब लगभग माइनस सेवेंटी डिग्री सेल्सियस। आपको इस तरह की जो वैक्सीन होती है एमआरएनए टेक्नोलॉजी से निर्मित, इनको आपको बहुत कम टेम्परेचर, लगभग माइनस सत्तर डिग्री सेल्सियस पे इनको स्टोर करना पड़ता है, है ना। एंड इंडिया, और भारत के संदर्भ में अगर हम बात करें तो with its limited cold chain infrastructure, कि भाई भारत में ये जो आपने बात की ना कि भाई इनको लो टेम्परेचर पे स्टोर करना पड़ता है, तो भारत के पास इतनी क्षमताएं नहीं है अभी पास, भारत के पास लिमिटेड क्षमताएं हैं। कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है आधारभूत संरचना, कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब है आधारभूत संरचना, संरचना जहां पर कि आप ऐसी दवाओं को स्टोर कर सकते हो जिनको कम टेम्परेचर की जरूरत पड़ती है। तो भारत के पास ये जो कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर है वो बहुत ही लिमिटेड है, बहुत ही सीमित मात्रा में। तो इंडिया के लिए कहा गया है इंडिया लैक्स, भारत में कमी है efficient vaccine storage capacity. Efficient का मतलब है कुशल तरीके से जो है आप वैक्सीन का भंडारण कर सको, इस क्षमता की भारत के पास कमी है। यानी कि भारत के पास इस कैपेसिटी की कमी है कि भारत जो है बहुत ही कुशल तरीके से इन वैक्सीन को जो है स्टोर कर सके, इनको भंडारित कर सके। आगे देखते हैं, हाउएवर, हालांकि Irrespective of whether and when, irrespective, इस बात की बात, इस, इस बात की फिक्र ही छोड़ो आप कि वेदर, कि क्या और कब फाइजर वैक्सीन इज अवेलेबल, कि भाई ये फाइजर कंपनी के द्वारा जो वैक्सीन निर्मित की जा रही है ये कब निर्मित होती है और कहाँ कब निर्मित होगी और ये निर्मित होगी भी नहीं होगी, इन सब की बात जाने दो आप। There is reason for optimism, लेकिन फिर भी हमारे पास आशावाद का कारण है, है ना, कि भाई ठीक है जब उपलब्ध होगी तब होगी, लेकिन इस बात को छोड़ो, फिर भी आप जो है एक तरीके से आशावाद का हमारे पास कारण है। क्यों, देखते हैं। For one it shows that scientist basic strategy. For one, क्यों? क्योंकि जिस तरीके से इस वैक्सीन का निर्माण किया जा रहा है ना, इसके माध्यम से हमारे जो वैज्ञानिक हैं उनकी आधारभूत स्ट्रेटजी का हमें पता लगता है ना, आधारभूत उनकी नीति क्या है of developing a vaccine to target the spike protein of the virus. देखो वैज्ञानिक जो है उनकी स्ट्रेटजी है, उनकी नीति क्या है, उनकी नीति है डेवलपिंग का मतलब है विकसित करना, अब वैक्सीन कि एक ऐसी वैक्सीन निर्मित करना जो कि टारगेट करे, जो कि निशाना बनाए the spike protein of the virus, कि जो वायरस होता है उसमें जो प्रोटीन पाई जाती है उस प्रोटीन में, देखो स्पाइक प्रोटीन का मतलब है जो प्रोटीन है ना उसके जो नुकीले, स्पाइक का मतलब होता है एक तरीके की कांटेदार संरचना जो होती है ना, नुकीली संरचना होती है। तो कुल मिला के वायरस की प्रोटीन की जो नुकीली संरचना होती है उसको टारगेट करने का काम कर रहे हैं वैज्ञानिक। ये जो एमआरएनए टेक्नोलॉजी के माध्यम से जो वैक्सीन निर्मित करने का प्रयास कर रहे हैं ना, इसमें साइंटिस्ट जो है बेसिकली कर क्या रहे हैं कि वायरस की जो प्रोटीन है उसको निशाना बना रहे हैं। तो उनकी जो स्ट्रेटजी है इज करेक्ट, कि उनकी जो स्ट्रेटजी है वो बहुत ही ठीक है, बिल्कुल करेक्ट है। एंड गिवन, और इस बात को ध्यान में रखते हुए that this is an approach, this is an approach कि यह एक दृष्टिकोण है most vaccine developers are following, कि ज़्यादातर वैक्सीन को निर्मित करने वाले जो लोग हैं वे इसी अप्रोच को फॉलो कर रहे हैं। किस अप्रोच को? कि वायरस की प्रोटीन को किसी तरह से निशाना बनाया जाए। The chances of several encouraging results are high, तो सभी इसी अप्रोच पे लगे हुए हैं, तो इस बात की चांसेस हैं, है ना, इस बात की उम्मीद है। सेवरल का मतलब है विविध, एनकरेजिंग का मतलब है प्रोत्साहित करने वाले, रिजल्ट्स आर हाई कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे नतीजे हमें प्राप्त हो सकते हैं, इस बात के चांसेस ज़्यादा हैं, है ना, क्योंकि वैज्ञानिकों को एक तरकीब हाथ आ गई है, स्ट्रेटजी हाथ आ गई है कि ज़्यादातर वैज्ञानिक जो है टारगेट कर रहे हैं वायरस की प्रोटीन को और सभी इस अप्रोच पे काम कर रहे हैं, तो मतलब चांसेस हैं कि कोई ना कोई तो सफल हो ही जाएगा। इसलिए कहा गया है कि ऑप्टिमिज्म का हमारे पास रीज़न है। आगे देखते हैं। गिवन दैट, इस बात को देखते हुए, इस बात को ध्यान में रखते हुए, अनदर फर्म, एक और कंपनी है जिसका नाम है मॉडर्ना, ऑल्सो एम्प्लॉय, एम्प्लॉय का मतलब है यहाँ पे यूज करना, प्रयोग करना, an M R N A based approach, कि भाई एक और कंपनी है जिसका नाम है मॉडर्ना, वह भी क्या कर रही है, इस M R N A technology को यूज कर रही है ना, इसी अप्रोच को अपना रही है ना, उसकी अप्रोच भी इसी पर आधारित है।
इट इज लाइकली, ऐसा होने की संभावना है, that the new vaccine platform, कि भाई जो नई वैक्सीन है, है ना, new vaccine platform may prove to be a breakthrough, कि भाई आप एक तरीके से अभी हमने फाइजर कंपनी की बात की है ना, अब ये दूसरा प्लेटफॉर्म की अगर हम बात करें, मॉडर्ना कंपनी की अगर हम बात करें, तो मॉडर्ना भी M R N A based approach को अपना रही है। तो ऐसा हो सकता है कि मॉडर्ना कंपनी जो है प्रूव टू बी, साबित हो सकती है अ ब्रेक थ्रू। ब्रेक थ्रू का मतलब होता है एक महत्वपूर्ण कामयाबी, है ना, एक महत्वपूर्ण उपलब्धि, कि हमें एक महत्वपूर्ण उपलब्धि मिल सकती है ना, a breakthrough approach in developing future vaccine, कि आगे आने वाले फ्यूचर में जो भी वैक्सीन हम डेवलप करेंगे उनमें ये जो अप्रोच अपनाई जा रही है ये एक महत्वपूर्ण उपलब्धि साबित हो सकती है। India must keep a close watch. A close watch का मतलब है एक मतलब आपको क्या है, बारीकी से निगरानी करनी होगी, है ना, बहुत ही सतर्क रहना होगा आपको। तो इंडिया मस्ट कीप, कीप का मतलब है रखना, a close watch on such platform technology, कि इस तरह की जो भी टेक्नोलॉजीज विकसित की जा रही हैं इन टेक्नोलॉजीज पे भारत को अपनी निगाहें रखनी होंगी। एंड डेवलप एक्सपर्टीज, और भारत को विकसित करना होगा क्या, विशेषज्ञता, है ना। एक्सपर्टाइज का मतलब है कि भाई भारत को अपनी विशेषज्ञता भी विकसित करनी होगी, इन टेक्नोलॉजी को देखना होगा, परखना होगा, और भारत को स्वयं की अपनी विशेषज्ञता को विकसित करना होगा। It must also not lose an opportunity, कि भारत को जरूर जो है अवसर को नहीं गंवाना चाहिए, टू इम्प्रूव इट्स, मतलब भारत के पास टाइम नहीं है, भारत को इस अवसर को भी नहीं खोना चाहिए, भारत को इम्प्रूव करना चाहिए, सुधार लाना चाहिए किस चीज़ में, इट्स कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर, कि भाई भारत का जो कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको सुधारने पर भी भारत को काम करना चाहिए। Which currently is developed only for rudimentary vaccine, कि भाई वर्तमान में ये जो हमारे पास कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, इसका प्रयोग किया जा रहा है, विच करंटली इज डेवलप्ड, कि वर्तमान में अगर हम कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करते हैं, विकसित करते हैं, तो किस लिए करते हैं, only for rudimentary vaccine. Rudiment, rudimentary का मतलब होता है बेसिक, बहुत ही बुनियादी, यानी कि ऐसी वैक्सीन जो कि बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, बहुत ही बेसिक वैक्सीन है, सिर्फ उन्हीं बेसिक वैक्सीन के लिए, सिर्फ उन्हीं रूडिमेंट्री वैक्सीन के लिए हमारे पास कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर अवेलेबल है। तो इस कोल्ड चेन इंफ्रास्ट्रक्चर को भी और ज़्यादा इम्प्रूव किए जाने की ज़रूरत है।